Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel SP study point पर। आज की ये क्लास है BSc first year first semester के लिए, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं chemistry का question paper. ये question paper दोस्तों अभी हाल ही में सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी द्वारा आयोजित कराया गया है। ऐसे छात्र छात्राएँ जिनका एग्जाम अभी नहीं हुआ है वो सभी लोग पूरा का पूरा ये पेपर डिस्कस कर लीजिएगा। मैं आपको अभी एनालिसिस कराऊंगा कि कैसे आपको क्या करना है और इस question paper में दोस्तों आपको ये जानने को मिलेगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, यूनिवर्सिटी क्या नया पूछ रही है, कौन-कौन से यूनिट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो ये सभी जानकारी आपको question paper से मिलेगा। ये question paper NEP के अकॉर्डिंग है, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू हुई है 2020 में। 2020 के तहत सभी यूनिवर्सिटी का पाठ्यक्रम सेम कर दिया गया है, तो आप चाहे जिस यूनिवर्सिटी से हो सभी में जो ये question paper है सेम इसी टाइप के प्रश्न आपकी यूनिवर्सिटी भी पूछेगी। तो कंप्लीट एनालिसिस कराने वाले हैं, सभी लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट question paper है दोस्तों ये, इससे रिलेटेड प्रश्न आपके एग्जाम में रिपीट होंगे। ओके, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो ये पेपर दोस्तों आप देख सकते हैं, ये कोड नंबर आपका दिया गया है, कोड नंबर दिया गया है पचास चौवन, पेपर कोड ये है। BSc 1st semester examination 2022-23 chemistry का question paper है। और फ़र्स्ट सेमेस्टर में जो आप लोग chemistry पढ़ते हैं उसका नाम है fundamental of chemistry. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब भी आपको कोई भी प्रॉब्लम हो सिलेबस से रिलेटेड या फिर आपको कोई डाउट हो कि क्या ये सिलेबस हमारे लिए है या पेपर हमारे लिए आवश्यक है या नहीं, तो आप पेपर टाइटल ज़रूर मैच करिए। पेपर टाइटल जो है वो fundamental of chemistry है, ठीक है, तो ये आपके लिए अनिवार्य रहता है। चलिए अब यहाँ पर देखिए जो समय मिला है यहाँ पर पेपर को हल करने के लिए वो तीन घंटे का उन्होंने दिया है और मैक्सिमम मार्क्स आप देख सकते हैं पचास नंबर यहाँ पर दिया गया है। ये केवल और केवल सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में ही लागू है, ठीक है। अदर यूनिवर्सिटी में आपको पचहत्तर नंबर का आपका रहेगा टोटल पूर्णांक। ओके, चलिए प्रश्न को डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न इस बार पूछे जा रहे हैं, किस टाइप के प्रश्न यूनिवर्सिटी पूछ रही है। तो दोस्तों आप देखेंगे इस question paper में थोड़ा सा जो पेपर आया है ये अलग आया है। ये मॉडल पेपर और previous year question paper की अपेक्षा थोड़ा सा अलग पूछा गया है। इसमें जो क्वेश्चंस आए गए पूछे गए हैं कोई भी रिपीटेड प्रश्न नहीं पूछा गया है, कोई भी रिपीटेड प्रश्न नहीं है। और हो सकता है इस बार आप सबकी यूनिवर्सिटी भी रिपीटेड प्रश्न ना पू-, ना पूछे। तो इसके लिए कैसा रणनीति होनी चाहिए, कैसे आपको तैयारी करनी है, वो सभी मैं आपको बताऊंगा। ओके, चलिए तो पहले question paper को डिस्कस करते हैं। पहला प्रश्न देखिए पूछा गया है, what is the contribution of Acharya Prafulla Chandra Ray in Asian chemistry.
यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय का प्राचीन रसायन विज्ञान में क्या योगदान है। जैसा कि आप देखेंगे यूनिवर्स आप अपनी chemistry में तो फर्स्ट यूनिट आपकी है molecular polarity and weak chemical forces, उसमें आपको इस टाइप के क्वेश्चन देखने को नहीं मिले हैं। लेकिन सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में क्या है कि कुछ ना कुछ इसमें अलग पूछ लिया जाता है, कुछ हटके प्रश्न पूछे जाते हैं। वो कैसे तैयार होंगे वो आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, तभी आपका ये कवर होगा। हालांकि ये आपके एग्जाम में रिपीट नहीं होगा, चाहे आप अवध यूनिवर्सिटी में हो या वीर बहादुर पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में हो, तो इस टाइप के प्रश्न नहीं रिपीट होंगे, लेकिन आपको इसमें देखना होगा, तैयार करना होगा, क्योंकि इसके पहले भी अभी question paper मैंने डिस्कस किया था जूलॉजी का, ठीक है। तो जूलॉजी में भी एक दो प्रश्न पूछे गए थे साइंटिस्ट के नाम से, तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है एक तरह से और नहीं भी है, तो इसको आपको ध्यान देना है और नहीं भी देना है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं जो पूछा गया है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी से। देखेंगे अभी तक आप लोग तैयार करते थे what is electron affinity, electron बंधुता, ठीक है, लेकिन यहाँ पर पूछी गई electron affinity of fluorine is lower than chlorine. Chlorine की इलेक्ट्रॉन बंधुता जो है वो क्लोरीन की अपेक्षा कम क्यों है, ये आपको समझाना है। तो इस टाइप से प्रश्न पूछे जाएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस, पूरा का पूरा आप तैयार करने का प्रयास करिए। जो फ्लोरीन है इसकी इलेक्ट्रॉन बंधुता क्लोरीन की अपेक्षा कम क्यों है, ये आपको डिस्कस करना है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपके मॉडल पेपर में मिल जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा गया है, बहुत ही अलग पेपर आया है दोस्तों। आप देखेंगे सी नंबर प्रश्न है, what is the benzyl free radical more stable than alkyl free radical. देखिए यहाँ पर दिया गया है बेंजाइल मुक्त कण, बेंजाइल मुक्त कण एल्काइल कण से ज़्यादा स्थिर क्यों होते हैं, ये आपको बताना है। ओके, तो ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस टाइप के प्रश्न इस बार रिपीट हो रहे हैं, दो बार ये पूछा जा चुका है, तो इसीलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। C number very very most important, मैं स्टार कर दे रहा हूँ, बार बार मैं आपसे कह रहा हूँ, इस क्वेश्चन को आप ध्यान दे लीजिएगा। अब इसमें आपको क्या तैयार करना है, सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको तैयार करना है वो तैयार करना है फ्री रेडिकल्स। क्या तैयार करना है मैं आपको बता दूं, फ्री रेडिकल्स आपको तैयार करना है। फ्री रेडिकल्स आप तैयार करेंगे, जब फ्री रेडिकल्स तैयार करेंगे तो आपको ये टॉपिक आपका वैसे ही कंप्लीट हो जाएगा। ओके, चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया था। अगला प्रश्न पूछा गया है आपके यूनिट नंबर सिक्स से, स्टीरियो chemistry से पूछा गया है कि describe the isomerism exhibit by the maleic acid and fumaric acid. Malic अम्ल और फ्यूमेरिक अम्ल द्वारा प्रदर्शित समता का वर्णन कीजिए। अब यहाँ पर आपको बताना है कि मैलिक और फ्यूमेरिक अम्ल, इन दोनों का समता आपको, समता क्या है ये वर्णन करना है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो मैलिक अम्ल और फ्यूमेरिक अम्ल ये आप तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके आइसोमरिज्म पूछे जाने की संभावना है। स्टीरियो केमिस्ट्री जो आपकी यूनिट नंबर सिक्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जहाँ से प्रश्न बनने की संभावना अधिकांश होती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है, ये तैयार करना है, ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके यूनिट नंबर सात से पूछा गया है, जो पूछा गया डिफाइन द बाइट, बाइट को परिभाषित कीजिए। Computer system, basic computer system का प्रश्न है, बाइट पूछा गया है, लेकिन आपको बेसिक कंप्यूटर सिस्टम में तैयार जो करना है वो विंडो क्या है और डॉस क्या है, ये तैयार कर लेना है। कंप्यूटर के विभिन्न प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को तैयार कर लेना है और बाइनरी नंबर सिस्टम आपको तैयार करना है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, बाइनरी नंबर सिस्टम कंप्यूटर से यही प्रश्न पूछे जाते हैं। ये इस बार नया पूछा गया बाइट, तो ये आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चन टाइप का है, ठीक है, जिसमें सीपीयू पूछ लिया जाता है कि what is CPU, ALU पूछ लिया जाता है, अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट क्या है, ठीक है, तो ये आपको तैयार करना है। अगला प्रश्न देखिए, जो दो नंबर प्रश्न है वह है state the Fajans rule, explain which compound each of the following pair of more covalent and why. यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको बताना है, स्टेट देना फजान रूल, फजाई, फजान भाई साहब का जो रूल आया था, नियम आया था, वो क्या है, वो आपको यहाँ पर पूरा का पूरा उसका स्टेट देना है। और यहाँ पर जो कंपाउंड दिए गए हैं उनके अनुसार बताना है कि इनमें से कौन सा कोवैलेंट है और कोवैलेंट है तो ये क्यों है, ये आपको बताना है। देखिए जो फजान का नियम है वो क्या बताता है कि कौन सा कंपाउंड आयनिक है या फिर कौन सा कोवैलेंट है। अगर वो कोवैलेंट है तो उसमें कितना परसेंट आयनिक करेक्टर है, ये फजान का नियम बताता है। जब आप फजान का नियम पढ़ेंगे तो आपको पोलराइजेशन पढ़ना होगा, पोलराइजिंग पावर और पोलराइजेबिलिटी ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। और फजान का रोल आपको देखना है, समझना है, तो आप चले जाइए प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट में केमिस्ट्री के जाएंगे, आपको वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से मैंने फजान का नियम पूरा का पूरा डिस्कस कर दिया है। एक ही क्लास में आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। और पोलराइजेशन क्या है और पोलराइजेबिलिटी क्या है ये भी मैंने बता दिया है। इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार रिपीटेड प्रश्न है ये, ठीक है, ये आपका रिपीटेड प्रश्न है, तो इसको आपको तैयार करना है। दो नंबर स्टार में कर दे रहा हूँ, very very most important. Okay, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया था। आपका <clears throat> अगला प्रश्न पूछा गया है आपके यूनिट नंबर सेकंड से। यूनिट नंबर सेकंड जो आपका simple bonding theories of molecule, जिसमें जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं, जहाँ से अधिकांश प्रश्न बनते हैं, जिनमें से वेस्पर थ्योरी बहुत ही इंपॉर्टेंट आपकी रहती है।
Valence electron pair repulsion theory, ये आपकी पूछी जाती है थ्योरी, ठीक है। दूसरा आपका पूछा जाता है इसमें बीबीटी, जिसे बैलेंस बॉन्ड थ्योरी के नाम से जानते हैं, और तीसरा आपका इसमें पूछा जाता है एमओटी, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, और चौथा जो इम्पोर्टेंट है वो है ऑफबाउ प्रिंसिपल और एन प्लस एल रूल, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इतना आपको इसमें से तैयार करना है, जो मुख्य मुख्य टॉपिक में बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है। अब क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पूछा गया है, discuss in brief the VSEPR theory. Discuss करना है ब्रीफ में, आपको बताना है वेस्पर थ्योरी क्या है। Explain the shape of the N H three H three O plus C I F three on the basis of this theory. आपको वेस्पर थ्योरी क्या है ये तो सबसे पहले बताना है, और वेस्पर थ्योरी के अकॉर्डिंग इन सभी मॉलिक्यूल के क्या बतानी है, शेप बतानी है कि इनका शेप कैसा होगा वेस्पर थ्योरी के अकॉर्डिंग। तो वेस्पर थ्योरी भी मैंने आपको डिस्कस करा दिया है, प्लेलिस्ट में आप जाइए और उस वीडियो को देख लीजिए, तैयार कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है वेस्पर थ्योरी, हर बार पूछी जाती है। ये आपका रिपीटेड प्रश्न है, ठीक है, ये आपके रिपीटेड प्रश्न है वेस्पर थ्योरी, तो आप इसको तैयार कर लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, what do you mean by effective nuclear charge, how it is determined and calculate the G E F for the outermost electron S and C L atom. देखिए इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज पूछ लिया जाता है, जिसे ई एन सी भी कहते हैं, what is E N C पूछा जाता है। ये आपके वेरी शॉर्ट में पूछे जाने की संभावना रहती है, लेकिन अगर इस टाइप से पूछा जाएगा, हालांकि ये दो बार रिपीट हो चुका है इस टाइप से, इस टाइप से प्रश्न बन चुका है कि प्रभावी नाभिकीय आवेश से आप क्या समझते हैं, ये कैसे निर्धारित होता है, कैसे हम निकालते हैं। एस और सी एल के सबसे बाहरी इलेक्ट्रॉन में जी ई एफ की गणना कीजिए, यानी कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज को किससे, जेड ई डबल एफ से प्रदर्शित करते हैं, इसकी गणना करनी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, ये भी आपका रिपीटेड मान लीजिए, रिपीटेड प्रश्न है, ये पूछे जा चुके हैं, इसको आप तैयार जरूर कर लीजिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है। अगला प्रश्न देखेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, यहाँ पर है write a short note on any two, दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। पहला आपका चार्ज ट्रांसफर कॉम्प्लेक्स जो हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है और ये आपका रिपीटेड है, हर बार पूछा जा चुका है। दूसरा है आपको रिजोनेंस, अनुनाद जिसे कहते हैं, या इसमें आपका अनुनाद ऊर्जा पूछ ली जाती है, ठीक है, रिजोनेंस एनर्जी पूछ ली जाती है कि रिजोनेंस क्या है, या फिर आप बताइए रिजोनेंस एनर्जी। तीसरा जो है इंक्लूजन कंपाउंड, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपके तीनों प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, बीबीआईपी प्रश्न है।
ठीक है, पूछे जाने की संभावना 100% है। तीनों प्रश्न में से दो प्रश्न 100% आने हैं और ये तीनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए इन प्रश्नों को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे 3 स्टार में कर दे रहा हूँ इसलिए ताकि आप लोग देख लीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा। इसका नोट्स भी मैं प्रोवाइड करा चुका हूँ। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए। आपका अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 4 पूछा गया, व्हाट आर कार्बोकेटायंस। कार्बोकेटायंस क्या हैं? Explain the structure of stability of primary, secondary and tertiary carbocation. बहुत इंपॉर्टेंट है कार्बोकेटायन, ठीक है। कार्बोकेटायन आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीवीआईपी प्रश्न रहा है, हर बार ये रिपीट होता है, पूछा जाता है हर साल, ठीक है। तो कार्बोकेटायंस आप तैयार कर लीजिएगा, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक कार्बोकेटायन की संरचना यानी इनकी स्ट्रक्चर और इनकी स्थिरता, स्टेबिलिटी आपको तैयार करनी है। ओके, ये भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 3 स्टार प्रश्न है, क्योंकि 3 स्टार की रेटिंग इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर अवध यूनिवर्सिटी में पूछ लिया जाता है, वीर बहादुर पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में भी इंपॉर्टेंट है, आप देखेंगे तो ये सभी रिपीटेड हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। आपका अगला प्रश्न जो पूछा गया है ये आपके स्टीरियो केमिस्ट्री का प्रश्न है, यानी यूनिट नंबर 6। यूनिट नंबर 6 आपकी स्टीरियो केमिस्ट्री है, जिसमें पूछा गया draw the different conformation of N butane, N butane in Newman projection formula and, uh, show one of the most stable. ठीक है, ये आपकी जो पूछी गई है दोस्तों ये प्रश्न, ये आपका स्टीरियो केमिस्ट्री का प्रश्न है, जहाँ पर पूछा गया है न्यूमैन प्रोजेक्शन फार्मूला में नॉर्मल ब्यूटेन के विभिन्न कन्फॉर्मेशन बताइए और दिखाइए कि कौन सबसे स्थिर है। अब इसमें न्यूमैन प्रोजेक्शन फार्मूला पूछ लिया गया है, नहीं कन्फॉर्मेशन पूछा जाता है दोस्तों एन ब्यूटेन का, किसका पूछ लिया जाता है, एन ब्यूटेन का पूछ लिया जाता है और साइक्लोहेक्सेन का पूछ लिया जाता है। तो ये दोनों आप ध्यान रखिएगा, साइक्लोहेक्सेन और एन ब्यूटेन। हालांकि न्यूमैन प्रोजेक्शन फार्मूला भी आपका इंपॉर्टेंट है और यहाँ से अब तक के दो बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं न्यूमैन प्रोजेक्शन फार्मूला से, लेकिन जब भी कन्फॉर्मेशन आप पढ़ें तो एन ब्यूटेन जरूर पढ़ें, एन ब्यूटेन और साइक्लोहेक्सेन, ठीक है, साइक्लोहेक्सेन का दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखिए, जो नेक्स्ट प्रश्न आपका है ये आपके यूनिट नंबर 7 का है, बेसिक कंप्यूटर सिस्टम, जिसमें पूछा गया है convert the following decimal number into binary number. Decimal से बाइनरी नंबर में आपको चेंज करना है, डेसिमल नंबर दिया गया है, इसको बाइनरी नंबर सिस्टम में चेंज करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर इस तरह से बाइनरी नंबर पूछ लेगा डेसिमल से कन्वर्ट करने के लिए, या फिर बाइनरी नंबर दे देगा आपको डेसिमल में चेंज करना रहेगा। अगर ऐसा नहीं देता है तो क्वेश्चन पूछ देगा कि what is decimal number and what is binary number, या आपको क्वेश्चन पूछ लेगा what is binary number system, जिसमें आपको बाइनरी नंबर सिस्टम को पूरा का पूरा डिफाइन करना पड़ेगा और आपको इसमें दिखाना पड़ेगा एक दो एग्जाम्पल भी, ठीक है। तो बाइनरी नंबर सिस्टम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वीवीआईपी प्रश्न है, ये भी रिपीटेड प्रश्न है, तो इसको आप तैयार कर लीजिएगा, इस टाइप के प्रश्न एग्जाम में जरूर बनेंगे। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, जो नेक्स्ट प्रश्न है ये लास्ट यूनिट यानी यूनिट नंबर आठ है, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट ऑफ chemistry, ठीक है, जिसमें आपसे पूछा गया है यहाँ पर d by d x log b plus x, बहुत इंपॉर्टेंट है, और d by d x sine x, इसका आपको मूल्यांकन करना है, इवेल्युएट करना है। ये दोनों प्रश्न ही रिपीटेड हैं, अभी तक के हर बार पूछे गए हैं। अब इसमें आपको जो सबसे ज़्यादा ध्यान देना है वो डिफ्रेंसिएशन पर ध्यान देना। डिफ्रेंसिएशन से एक दो प्रश्न पूछे जा सकते हैं। दूसरा पूछा जा सकता है आपका लघुगणक से लॉग का। लॉग का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो नेक्स्ट आपको इसमें तैयार करनी है वो प्रोबेबिलिटी तैयार करनी है, ठीक है। इसको हिंदी में कहते हैं प्रयागता, प्रायिकता कहते हैं दोस्तों। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आप तैयार कर लीजिएगा। बस इतना प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था। अब इसमें देखेंगे जो वेरी शॉर्ट टाइप के हैं, ठीक है, वेरी शॉर्ट टाइप, इसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं वो क्या है कि सीधे सीधे प्रश्न नहीं पूछे गए, इसमें पूरा का लॉन्ग टर्म पूछ लिया गया है। ये देखिए पचास नंबर का question paper कराती है और हमेशा आप देखेंगे दो हज़ार इक्कीस बाईस का पेपर आप ले लीजिए सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी का, तो उसमें देखेंगे कि इसी सेम इसी टाइप से प्रश्न पूछे गए थे। और यहाँ से आपके एग्जाम में यानी कि अवध यूनिवर्सिटी या फिर एम जी पी आर यूनिवर्सिटी या फिर चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी हो या कानपुर या वीर बहादुर पूर्वांचल यूनिवर्सिटी हो, सभी में यहाँ से प्रश्न रिपीट होंगे और बिहार यूनिवर्सिटी में भी इसी तरह के प्रश्न पूछे जाने हैं। तो आज के इस question paper को आपको देखने को, देखने के बाद आपको ये पता चल गया होगा कि जो प्रश्न हैं वो लगभग लगभग सिक्सटी परसेंट क्वेश्चंस हैं जो रिपीट ही होते हैं। हमेशा वही दो हज़ार तेईस में भी पूछे गए, वही दो हज़ार बाईस में भी पूछे गए हैं, वही इक्कीस में भी पूछे गए हैं। अगर आप देखेंगे मेरे इस चैनल पर आप जाएंगे तो एक प्लेलिस्ट होगी question paper की, दो हज़ार इक्कीस और बाईस के सत्र के पेपर वहाँ पर मिलेंगे आपको। आप देखेंगे उसमें लगभग लगभग विभिन्न यूनिवर्सिटी के question paper हैं, तो वहाँ से आप लोग देख करके और आप देखिए कि सभी के सभी प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं। जैसा कि मैं नया मॉडल पेपर आप लोग को प्रोवाइड कराया हूँ, वो मॉडल पेपर आपके लिए रामबाण है दोस्तों, पूरा का पूरा आप तैयार कर लीजिएगा। अगर आपका वो मॉडल पेपर तैयार हो जाता है तो ये मानकर चलिए सेवेंटी फाइव नंबर आपका कहीं नहीं जाएगा, वहीं से आएगा, ठीक है। तो सभी लोग इस क्वेश्चंस को अपने मन से सॉल्व करने का प्रयास करिएगा। मैं मॉडल पेपर को सोल्यूशन, जो मॉडल पेपर का सोल्यूशन है वो प्रोवाइड कराने का कोशिश करूंगा, ठीक है। हालांकि महासंग्राम रिवीजन क्लास में सोच रहा हूँ कि लगभग लगभग, अ, चार क्लास हो जाए जिसमें जो इंपॉर्टेंट आपकी यूनिट है उनको डिस्कस कर दिया जाए। जैसे कि सबसे मुख्य यूनिट आपकी है इनऑर्गेनिक chemistry. तो इनऑर्गेनिक में आपके तीन चैप्टर सम्मिलित हैं। पहला आपका है simple bonding theories, molecular orbital theory, और आपका तीसरा यूनिट है पीरियोडिक प्रॉपर्टीज। बाकी तीन यूनिट आपके ऑर्गेनिक के हैं। तो तीन तीसरे ऑर्गेनिक में सबसे इंपॉर्टेंट आपका यूनिट नंबर छः है स्टीरियो chemistry. स्टीरियो chemistry बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरा प्रयास यही रहेगा कि जल्द ही मैं महासंग्राम रिवीजन क्लास लाऊं और बाकी कल से आप लोग की क्लास सात बजे डेली संचालित होगी। डेली आप सभी लोग लाइव आइएगा, पहले ही नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा। इस question paper का पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। ओके, तो आज की ये क्लास आप सबको कैसी लगी कमेंट सेशन में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों आप लोग को बता दें, ये वीडियो हमारी पसंद आई हो आप सबको, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर जो भी हमारे नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। ओके, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।